अपने ग्राहकों के डेटा के मोनेटाइजेशन की तैयारी कर रहा है। एक बार ये पूरी डिटेल समीर से समझते हैं। समीर दीक्षित बताएं, आ, क्या है पूरी खबर?
सिर्फ देश नहीं बल्कि एशिया पैसिफिक रीजन में भी एक बड़ी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म यानी कि रेलवे पीएसयू IRCTC अपने Digital डाटा के मोनेटाइजेशन की तरफ कदम बढ़ा रही है। मुद्रीकरण करना चाहती है अपने Digital डाटा को और इसी दिशा में IRCTC ने ई टेंडर जारी किया है कंसल्टेंट के नियुक्ति को लेकर के। इस कंसल्टेंट की जिम्मेदारी ये होगी कि वो ये तय करेगा कि कौन सा डाटा उसका बेहतर इस्तेमाल हो सकता है उसके मोनेटाइजेशन के लिए, चाहे वो पैसेंजर सेगमेंट का हो, फ्रेट सेगमेंट का हो या फिर किसी अन्य प्रोजेक्ट से जुड़ा हो। तो सूत्र ये बता रहे हैं कि ये जो डाटा मोनेटाइजेशन जो IRCTC कर रही है, इससे IRCTC अपने लिए सालाना 500 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा आमदनी या आय इकट्ठा करना चाहती है। सूत्रों के मुताबिक तकरीबन 600 से 700 करोड़ की योजना है सालाना इतनी कमाई ये जो Digital डाटा IRCTC के पास में है इसके मोनेटाइजेशन के जरिए। तो जो ये टेंडर प्रोसेस है इसमें टेंडर जमा करने की आखिरी तारीख 29 अगस्त है। लेकिन ये आखिर कर क्यों रही है IRCTC? अगर IRCTC के पूरे बेस को देखें तो IRCTC के पास में पैसेंजर रिलेटेड इंफॉर्मेशन या डाटा काफ़ी उसका बड़ा बेस है। मसलन यात्री किस सेगमेंट में कितना यात्रा कर रहे हैं, कौन सी क्लास में यात्रा करते हैं, किस सेक्टर में यात्रा करते हैं, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या अन्य जो डाटा IRCTC के पास मौजूद है उसका बेस तगड़ा है। इसके साथ ही जो फ्रेट सेगमेंट, माल ढुलाई में भी आ, कौन किस सेगमेंट का पार्सल किस सेक्टर पे उसकी माल ढुलाई हो रही है, ये भी इंफॉर्मेशन IRCTC के पास में है। इसके अलावा IRCTC टूरिज्म क्षेत्र में भी उसके पास कई प्रोजेक्ट चल रहे हैं और कई नए प्रोजेक्ट वो चलाने की योजना बना रही है। इन तमाम जो डाटा है इसको IRCTC मोनेटाइज करना चाहता है और इसी के लिए कंसल्टेंट की नियुक्ति को लेकर के यहाँ पर टेंडर जारी किया गया है। अब ये जो कंसल्टेंट है इसकी एक बड़ी जिम्मेदारी ये भी होगी कि मोनेटाइजेशन यानी कि ये जो इंफॉर्मेशन है, डाटा है, इसका मुद्रीकरण तो हो, लेकिन ये साथ ही साथ प्राइवेसी या IT laws के का उल्लंघन ना करे, तो ये भी कंसल्टेंट को तय करना होगा। तो ये जो पूरी प्रक्रिया है, माना जा रहा है कि तकरीबन एक महीने में कंसल्टेंट की नियुक्ति हो जाएगी, एक से डेढ़ महीने में, और उसके बाद कंसल्टेंट की नियुक्ति के बाद में तकरीबन तीन से छः महीने के भीतर ये कंसल्टेंट अपना एक फाइनल डीपीआर IRCTC को सौंपेगा, जिसके बाद इस पूरी प्रक्रिया की शुरुआत हो जाएगी। ये एक बड़ी तस्वीर अगर देखें तो सरकार नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन की तरफ कदम बढ़ा रही है और उसमें जो रेलवे के हिस्से में जिम्मेदारी है उसमें IRCTC अपनी तरफ से डाटा मोनेटाइजेशन के लिए आगे बढ़ चुकी है। तो यहाँ पर IRCTC जो डाटा है उसके मोनेटाइजेशन को लेकर के टेंडर जारी कर रही है और जो सालाना कमाई देख रही है वो 500 करोड़ रुपए से ज़्यादा इस वक्त उम्मीद लगाए बैठी है।
ठीक है, तो शेयर के बारे में आपको पता लगा, शेयर के पीछे जो जानकारी है वो आपको पता लग चुकी है। ऑलमोस्ट IRCTC दो ढाई परसेंट ऊपर भी है। सरकार की ऐसी कंपनी जिसमें इसका तो कोई पीयर ही नहीं है टिकटिंग का, और साथ ही जो ये हॉस्पिटैलिटी करती है रेलवेज़ के अंदर, इसका कोई पीयर अभी अवेलेबल नहीं है। और सरकार चाहती है जब तक कोई पीयर ना बने उससे पहले पहले धीरे धीरे करके इन सभी चीज़ों का कहीं ना कहीं बेनिफिट भी मिल जाए। कंपनी को भी बेनिफिट है, आगे जो ये डाटा लेगा उनको भी बेनिफिट है, क्योंकि रिफाइंड डाटा मिल सकता है उनको। तो IRCTC बाकायदा दो से ढाई परसेंट ऊपर है।